नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आपको गर्म जलवायु में होने वाले सेब के आमदनी के बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे। आमदनी के बारे में चर्चा करने से पहले हम दो चीज़ों पर बात करना चाहेंगे। इसमें जो क्रॉप का कल्टीवेशन होता है दो तरीके से होता है। एक ट्रेडिशनली जो प्लांटिंग किया जाता है उसका प्रोडक्शन अलग होता है एरिया के हिसाब से, और जो एक होता है हाई डेंसिटी एचडीपी जिसको बोलते हैं शॉर्टकट में, एचडीपी से जो होता है उसका प्रोडक्शन क्वालिटी कुछ और होता है। तो उसमें अलग-अलग प्लांट, नंबर ऑफ प्लांट भी अलग-अलग प्लांटिंग हो पाते हैं। जैसे आप ट्रेडिशनली प्लांट करना चाहेंगे तो एक एकड़ में लगभग आपको 200 प्लांट के आसपास आ, आ पाते हैं। 170 से 200 प्लांट के बीच में आप लगा पाते हैं एक एकड़ में। अगर एचडीपी विधि से लगाते हैं, जिस तरीके से हमारे, हमारे बाग में प्लांटिंग हुआ है, ये एचडीपी विधि से हुआ है, इसमें हम एक एकड़ में 900 से 1000 प्लांट आराम से प्लांटिंग कर पाते हैं। तो आ, हम और इसका दूरी जो है हम लोगों ने रखा हुआ है, पौधे से पौधे की दूरी 4 फीट और लाइन से लाइन की दूरी 10 फीट का रखे, रखे हैं हम लोग। तो इसमें एक एकड़ में लगभग आपका 900 से 1000 प्लांट आते हैं, जबकि ट्रेडिशनली जो प्लांटिंग होता है बारह गुणे पंद्रह फीट पर होता है, तो उसमें आपका एक एकड़ में प्लांट लगभग 170 से 200 प्लांट के आसपास आप प्लांटिंग कर पाते हैं। तो इसमें सबसे पहले ये देखना है कि जब आप, आप एप्पल प्लांटिंग कर दिए तो इसको आपका इसमें जो इनकम जनरेशन शुरू होगा तो तीसरे साल से माना जाता है कि इसमें आपको सैंपल मिलने शुरू होंगे। और तीसरे साल के बाद आप चौथे साल में थोड़ा और बढ़ेगा, पाँचवें साल से आप अपना आपका प्रोडक्शन जो उम्मीद करते हैं कि हमारा पर एकड़ या जो आपने लगाया होगा उसके हिसाब से हमको इस एरिया में इतना मिलेगा, तो एक यूनिट को लेके चलें तो एकड़ के हिसाब से हम हम लोग कैलकुलेशन करते हैं। तो एचडीपी में हम लोग 900 प्लांट लगाते हैं और मिनिमम एक पेड़ से ये अगर 4 साल का प्लांट हो जाएगा तो मिनिमम की बात कर रहे हैं हम, मैक्सिमम की बात अभी नहीं कर रहे हैं। मिनिमम कम से कम एक पेड़ से 10 केजी हम प्रोडक्शन लेंगे। तो 10 केजी अगर प्रोडक्शन लेते हैं तो आपका 900 प्लांट है, तो 900 प्लांट के हिसाब से 90 क्विंटल हुआ, वो मिनिमम की बात कर रहे हैं। तो आप मोटा मोटी मान के चलिए कि वो आपका जो प्रोडक्शन पर प्लांट होगा 10 से 15 केजी होगा ही होगा। तो हम 100 क्विंटल पर कैलकुलेशन बिठाते हैं। तो जो ये ऑफ सीजन में कल आप ये जो वैरायटी है आपका जो इसमें पिकिंग या मैच्योर जब होता है फ्रूट, तो उस समय का ये यही समय है जो मई के लास्ट में मैच्योर होगा या जून के फर्स्ट वीक में मैच्योर होता है, तो उस समय मार्केट में जो होता है सेब उसका रेट बहुत हाई होता है। और जो सेब मार्केट में आपको मिलते हैं वो स्टोर स्टोर के होते हैं और ये जो आपका खेत से निकल के जाएगा वो ताज़ा एप्पल होगा और इसका टेस्ट और उसके टेस्ट में आपको खाने के बाद ही आप डिफरेंस समझ में आ जाएगा कि हाँ कौन सी क्वालिटी अच्छी है, कौन सी कैसी है। तो इसका रेट मिनिमम अगर सौ क्विंटल है तो अगर मिनिमम सौ रुपये भी केजी बेचते हैं तो एक एकड़ में पर ईयर आप दस लाख रुपए कमा सकते हैं। वो मिनिमम की बात कर रहे हैं और मैक्सिमम में आप बीस लाख रुपए भी कमा सकते हैं, क्योंकि ये जो प्लांट देख रहे हैं, अगर इसका बढ़िया से मैनेजमेंट करिएगा, इसमें सारा न्यूट्रिएंट बढ़िया से मैनेज होगा, सब कुछ बैलेंस तरीके से सब अच्छे ढंग से करिएगा तो बीस के जी तक भी आप इसमें फ्रूट ले सकते हैं। तो बीस के जी तक फ्रूट ले सकते हैं तो मोटा मोटी आप मान के चलिए पंद्रह से बीस लाख रुपए आप एक एकड़ से कमा सकते हैं, लेकिन मिनिमम तो दस लाख आप कमा ही सकते हैं।
बहुत अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद।